स्वास्थे जंदिगी का सबसे ज़रूरी पहलू है मानव स्वास्थे का सही होना और ठीक तरीके से काम करना बहुत आवश्यक है अगर हम पुराने जमाने की बात करें तो पहले लोगों की ओसतन उम्र 100 साल के करीब या उससे अधिक हुआ करती थी और बिमारियां भी बहुत कम हुआ करती थी मगर आज के दौर में ये उससतन उम्र की दर काफी कम हो चुकी है बिमारियों तथा अस्पतालों की गिंती भी बढ़ती जा रही है जिसका एक प्रमुक कारण है भोजन में पोशक तत्वों की कमी लगातार हो रही इन पोशक तत्वों की कमी को World Health Organization ने Hidden Hunger यानी छुपी होई भूक का नाम दिया है डेबियो एचो के अनुसार जो भी स्वास्थे संबंदी बिमारियां या रोग आज देखे जा रही है वो हमारे असंतुलित खान पान की वज़ा से ही है और यह खान पान तभी सही और पोश्टिक हो सकता है जब हम अपने पोधों को सही आहार दें पोधों को उनके जीवन के अलग-अलग पडावू में उनकी जरूरत के अनुसार पोश्ट मुहया करवाने से उनका विकास बहतर होगा पोधे स्वस्थ होंगे इस तरह हमें उनसे मिलने वाले आहार से भरपूर मात्रा में पोश्ट मिलेगा और जाहिर सी बात है कि हमारा शरीर भी बिमारियों के अकरमन से बचा रहेगा पोधों की इन पोशक तत्वों की जरूरत को पूरा करने के लिए ग्रीन प्लैनेट लाया है पावर प्लांट ग्रो और नाइट्रो किंग जो पोधों को पूर पोशन मुहया करवा कर उनके बहतर विकास में सहायक है पावर प्लांट ग्रो एक संपूर और्गैनिक खाद है जिसमें पोशक तत्वों के साथ-साथ पोधों का सत्व भी है यह पोधों के शुरुवाती दौर में बहुत लावकारी है और ज्यादा से ज्यादा शाखाएं बनाने में भी मददकार सिध होता है यह पोशक तत्वों की उपलब्धता और अवशोशन को बढ़ाता है ग्रोव में पाये जाने वाले प्रकृतिक हामोन्स और एंजाइम्स प्रकाश संशलेशन यानि फोटो सिंथेस प्रक्रिया में व्रिधी करते हैं जिसके परिणाम स्वरु पोधों में एसिमिलेशन प्रोसेस यानि आतमसाथ प्रक्रिया को बढ़ावा मिलता है और पौधों को जल्द से जल्द विकास करने में मदद मिलती है पावर प्लांट नाइट्रो किंग में एन पीके की संतुलिक मत्रा होने के साथ-साथ हुमिक एसिट और फुल्विक एसिट भी हैं जो प्रकृतिक रूप से पोशक तत्वों को जमीन से मुक्त कर पौधों तक उनकी जरूरत के हिसाब से पहुंचने में कारगर सिद होते हैं नाइट्रो किंग पौधों में बनी शाखाओं को बढ़ाने में मदद करता है इसमें पाए जाने वाले अन्य एंजाइम्स और हामोंस पौधों की अच्छी उत्पादक्ता एवम उत्पादन में मदद करते हैं ये फूलों का फलों में रुपंतरन की प्रक्रिया को उत्ते जित करते हैं नाइट्रोकिंग में मौजूद ह्यूमिक एसिड भूमी में कार्बन और नाइट्रोजन के अनुपात को बनाई रखने में मदद करता है फल स्वरू पौधों का भैतरीन विकास होता है इसके अतिरिक्त ये दोनों उत्पाद भूमी की उपजाव शक्ति तथा पौधों की बिमारियों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाते हैं इसके साथ साथ ये भोजन में पोशक तत्वों की मात्रा को भी बढ़ाने में मदद करते हैं भूमी उपचार के लिए ग्रो और नाइट्रो किंग का इस्तिमाल 1-2 लीटर प्रती एकर के हिसाब से किसे भी परम परागत विधी से किया जा सकता है फोलियर स्प्रे के समय ग्रो का इस्तेमाल 1.5 ml से 2 ml और नाइट्रो किंग का इस्तेमाल 2 से 4 ml प्रती लीटर पानी में इस्तेमाल कर सकते हैं बहतरीन परिणाम के लिए 15 लीटर स्प्रे टंकी में 5 ml स्प्रेड ऑल 90 का उप्योग करें